आज मैं आपको जो Keema बताने वाली हूँ ना, वो मामूली Keema pav नहीं है। मुंबई का वेरी फेमस GULSHAN-E Iran restaurant में मिलने वाला कीमे की Secret Recipe है। किस तरह बनाते हैं, कौन सा मसाला डालते हैं, कैसे सर्व करते हैं, सब बताने वाली हूँ। वो टेस्ट हम घर में कैसे ला सकते हैं वो भी बताने वाली हूँ, क्या लास्ट में डालने वाले हैं वो भी बताने वाली हूँ। तो पूरा वीडियो देखना। तो फिर वेट किस बात का, पूरा वीडियो देखो। Hello friends, welcome back to my channel Mummy Ki advice Aasefun ki recipe में आप सबका स्वागत है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Aasefun. तो सबसे पहले कढ़ाई में तेल डालना और उसमें तीन बड़ी कटी हुई प्याज डालना और साथ में मैं एक पेस्ट बनाती हूँ जो कीमे में डेफिनेटली वो डालते हैं। तो बहुत सारी कोतमीर, थोड़ा सा पुदीना एंड थोड़ा अगर आपके पास हो तो पालक के पत्ते ऐड करना, अगर नहीं है तो स्किप कर सकते हो, बट हो तो डेफिनेटली डालना। और दो से तीन हरी मिर्च के टुकड़े भी डालना। साथ में खड़े मसाले भी हम इसमें ही डालने वाले हैं ताकि जो ओरिजिनल कीमे का टेस्ट है वो इसमें आए। आधा चम्मच जीरा, तीन चार लौंग, तीन चार ब्लैक पेपर मीन्स काली मिर्च के दाने, दो इलायची, एक छोटा टुकड़ा तेजपत्ता और ये है नींबू का रस, मतलब आधा नींबू का रस है। ये सब डाल के मिक्सर में अच्छे से पेस्ट कर लेना। एंड जो प्याज है उसका भी कलर थोड़ा चेंज होता है तब तक उसको भूनने का है। तो आप देख सकते हो हल्का ही प्याज का कलर चेंज हो गया है। तो उसमें बीस से पच्चीस करी लहसुन और बड़ी साइज़ के दो अदरक के टुकड़े हैं जिसको मैंने कूटा है वो डालना। और अदरक एंड लहसुन का कच्चापन निकल जाना चाहिए तब तक हमको उसमें पकाने का है। अभी उसमें डालना टू फिफ्टी ग्राम Keema. तो कीमे को अच्छे से मतलब मिक्स करना, उसकी गांठें नहीं बननी चाहिए, वो एकदम छूटा होना चाहिए। सेकंड, उसमें थोड़ा फैट रहना चाहिए, अगर आपको पसंद है तो डालना, अगर आपको नहीं पसंद फैट तो मत डालना। तो अच्छे से कंटिन्यूस आप चम्मच से हिलाते रहना ताकि आपकी जो Keema है उसमें गांठें नहीं बने और मेरे जैसा छूटा बने। अभी उसमें एक छोटी कटोरी या तीन चार चम्मच हरे मटर के दाने डालना। अगर बॉईल डालते हो तो लास्ट में डालना, अगर मेरे जैसे कच्चे डालते हो तो अभी डाल देना ताकि वो तेल में अच्छे से पक जाए। अभी उसमें डालना आधे छोटे चम्मच हल्दी पाउडर और डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर। इसमें क्या क्या सीक्रेट तरीके से वो डालते हैं मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाती हूँ कि आपका परफेक्ट GULSHAN-E Iran restaurant जैसा Keema बने। तो डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डालना और तीन से चार चम्मच जितनी डालना दही, और इतना अच्छे से मिक्स करना दही डालने के बाद कि आपकी दही फटनी नहीं चाहिए, वो बात हमेशा मैं बोलती हूँ। और स्लो गैस पे ही इसको दही डालने के बाद उसको पकाना।
फिर हमने जो ग्रीन पेस्ट बनाई है ना वो डाल देना। वो डालने के बाद बहुत ही अच्छे से मिक्स करना। बट उसमें जो आप घर में बनाते हो ना वो दो तीन चीज़ नहीं डालते हो, जो रेस्टोरेंट वाले हैं वो डालते हैं। मतलब जो खड़े मसाले हैं वो मिक्सर में यहाँ से पीसने के वक्त डालना, पेस्ट ग्रीन कलर के बनाओ। बहुत लोग नहीं डालते बट उससे ही टेस्ट ओरिजिनल आता है। और अभी जो डालने वाली हूँ एक दो चीज़ें वो भी आप घर में नहीं डालते तो आपको वो रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट नहीं मिलता। तो अभी तक हमने इसमें नमक नहीं डाला, तो आप टेस्ट के अकॉर्डिंग चेक कर सकते हो, नहीं तो मैंने तो अभी आधा चम्मच जितना नमक डाला है। नमक डाल के बहुत ही अच्छे से मिक्स करना। अभी लास्ट अभी ये है मतलब वन फोर्थ चम्मच, ज़्यादा नहीं, हमको कलर इसका ज़रा भी रेड नहीं करना। वन फोर्थ चम्मच के आसपास डालना इसमें कश्मीरी मिर्च पाउडर। जो मतलब जो कीमे का कलर उधर रहता है ना रेस्टोरेंट में, वैसा हमारे घर में नहीं आता, क्योंकि हम नहीं डालते, हम नॉर्मल हल्दी पाउडर डालते हैं और हम बोलते हैं कि हमारा सेम रिजल्ट वैसा आया। और गरम मसाले भी हम पीसने में नहीं डालते, बट वो डेफिनेटली आप डालना। एंड जो अभी ग्रीन पेस्ट बनाई थी ना वो मिक्सर में थोड़ा पानी डालना और पंद्रह से बीस मिनट या तकरीबन आधे घंटे के लिए इसको अच्छे से पकने देना। अभी लास्ट के एक स्टेप करने का है जो मोस्टली घर में हम नहीं करते, तो इसको पंद्रह बीस मिनट में पहले पकाने रख देती हूँ और जैसे ही मेरा पंद्रह बीस मिनट हो जाए तो लास्ट का ऐड करने का एक तड़का। आप देख सकते हो कीमे का कलर बहुत चेंज हो गया है। तो लास्ट तड़के के लिए मैंने क्या लिया है, मेरा होममेड बटर है या आप अमूल बटर या कौन सा भी बटर ले सकते हो। तो एक से डेढ़ चम्मच लेना बटर, और बटर जैसे अच्छे से मेल्ट हो जाए तो उसमें डालना आधी छोटी चम्मच जितनी कसूरी मेथी। ये स्टेप लास्ट में करने का है, पहले मत करना, टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। जब आपको लगे कि आपको परिवार को खिलाने का है, सर्व करने का है, तो लास्ट में बटर एंड कसूरी मेथी वाला तड़का आपके कीमे के ऊपर डाल देना। हाँ, और अगर आपने ग्रीन कलर की पेस्ट में नींबू का रस नहीं डाला हो तो डाल देना, बट ग्रीन उससे कलर आपका ग्रीन भी रहेगा और जो ओरिजिनल नींबू का ने सब खड़े मसाले का टेस्ट रहता है वो आ जाएगा। और लास्ट में डालना खूब सारी कोथमीर और अच्छे से मिक्स कर लेना। मुझे यकीन है कि आपको ये जो GULSHAN-E Iran रेस्टोरेंट, ये ईरानी कैफ़े में ने मुस्लिम स्टाइल ये Keema pav मुंबई में बहुत फेमस है, हरे कीमा मटन, तो डेफिनेटली आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो इसको सर्विंग प्लेट में निकालना और साथ में पाव तो चाहिए ना। और बहुत लोग कैफ़े में दूसरी तरफ भी सर्व करते हैं, मतलब कीमे के ऊपर जो अंडा रहता है, हाफ फ्राई अंडा भी डाल के सर्व करते हैं। दो तरह से ये Keema सर्व होता है, पाव के साथ तो सर्व होता ही है, बट इसके ऊपर जो अभी हमने Keema प्लेट में लिया है ना उसके ऊपर हाफ अंडा फ्राई भी डाल के देते हैं, तो वैसे भी वो सर्व करते हैं। ऊपर से डालना प्यारी सी एक ग्रीन चिली और नींबू की स्लाइस और साथ में रखना पाव। I hope so you like this my video. Subscribe to my channel, click the bell icon और इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करना Aasefun डेडा। और रेसिपी पसंद आई कि नहीं आई, परफेक्ट मैंने आपको मुंबई स्टाइल hara Keema मटन सिखाया है। I hope so you like this my video. Okay bye, अल्लाह हाफिज़।